हेलो गाइस कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं आप लो बहुत अच्छे होंगे और हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं मटन कलेजी यह देखिए हमने कलेजी ले लिया है और थोड़े से किट्नी के पीस ले लिये हैं अब हम इनको एक साथ बनाएंगे तो चलिए बनाते हैं देखिए मसाले में हमने लिया है दो चम्मच अद्रग लसुन का पेस्ट है नमक स्वात के अनुसार आधा चम्मच हल्दी है और एक चम्मच लाल मिर्च है चार बड़े चम्मच धनिया का पाउडर है और एक तो चलिए बनाते हैं यह देखिए आधा किलो प्याज हमने लिया है इसको इस तरह से काट लिया है देखिए हमने कुपर चम्मच पे चल्ढा दिया है इसका जो पानी पहसे सुखा दिया है अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे इससे पेस्ट लिना अलत खुलकर आता है तेल जब गरम हो जाएगा तब प्याज डाले तेल देल गरम हो चुका है अब इसमें एक मुठी प्याज डाले जादा ने डालिया एक मुठी डाली प्याज गोल्डी ब्राउन हो चुकी है अब हम इसमें यह के हमारा कर दूल दाले तेल करली कर दो को अधिर से कलर्ट जेन यूनिकल के तलना है कि अधिर कितना अच्छा को तुलर शेंज हो रहा है कि और में थी तरह पूरा कलर शेंज करना है अधिर से कलर शेंज हो रहा है अब अम इसमें डालेंगे अपने जो मसाले हैं वो अधिकी जो मसाले में आपको दिखाएं वह इसमें हैट कर देंगे अधिकी जोड़ा से पानी डाल के मसाला भूंजने प्लकता हमें इससे बूंज़गा है यह देखिए इसमें कमच्छा से डाल इसको बूंज लेंगे यह देखिए अच्छा था पक्रा तेल हमारा उपर आ गया है मसाला भूंज चुका है अब यह प्याज भी हम इसी में डाल देंगे कच्छी प्याज इसका तुपस्वादना अलग ही कुछ आता है इसको डाल देंगे और हम इसमें पानी अपना चोड़ा हुआ है अब हम इस देखिए अच्छा सीटी के बाद हम गैस बंद करके फिर इसको चेक करें देखिए च्छा सीटी आ चुकी थे मने कुकर बंद कर दिया है कुकर मारा ठंडा हो गया अब चलिए इसको देखते हैं खोल यह देखिए अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और हरा ध अदा चमाज गरम मसाला उपर से और डालेंगे इसमें तो सारा हरा धनिया यह देखिए हमारा अच्छा सा तयार हो चुका है अब हम इसको करेंगे प्लेटिंग यह देखिए हमारा कलेजी का सालन तयार है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइफ ज़रूर करिएगा चैनल पे ने हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा जदा जदा शेयर करिएगा और अगली वीडियो में आपसे पिर मुलागात होगी बाई बाई